नमस्कार दोस्तों मैं हूँजे और आप देख रहे हैं डेली न्यूजब देट उत्तर प्रदेश पुलिस की एक बार फिर से फजियत हुई है यूपी के मिर्जापूर में गंगा गाट पर चल रहे तलासी अभियान को देख रहे हैं इस घड़ना के बाद हुई फजियत पर पुलिस विवाग ने एक्शन लिया है और इस मामले की जाँच के आदेश दे दिये गए हैं मिर्जापूर में बिंद्याचल कोतवाली थाने के इस्टेशन हाउस अधिकारी सेच्चो को सामिल करते हुए पुलिस विवाग को घड़ना की विवागी जाँच का आदेश देना पड़ा आरोपी अधिकारी का नाम सेजधर पांडे बताया जा रहा है हालांकि पुलिस विवाग ने जाँच के आदेश तब दिये जब बहुजन समाजपाटी बसपा के बहुजन जागरिती मंच सहित अन्य राजनीतिंग मोर्चों ने इस घड़ना की खूम निंदा की बसपा के बहुजन जागरिती मंच ने अपने ट्विटर हैंडल से लिखा मिर्जापूर पुलिस ऐसे ही निरे जनता को पीछे से दुलत्ती मारती है बिंद्याचल में गंगा के किनारे खड़े युवक को नवागत कोतवालने मारी पीछे से लात युवक गिरा नीचे गंगा में इसमें कई अधिकारियों को टैग भी किया गया है वीडियो में देखा जा सकता है कि कैसे नदी के पास तलासी अभियान के दोरान पुलिस वालों के साथ साथ अन्य लोग भी खड़े हैं तभी पीछे से एक पुलिस वाला आता है और वहां खड़े एक सक्स को लात मारता है जिससे वह गिर जाता है हालांकि मिर्जापूर पुलिस द्वारा जारी एक बयान में आरोपी पुलिस कर्मी सेजधर पांडे के इस विवार का बचाव किया गया और दावा किया गया कि वो केवल नदी तरपर सोसल डिस्टेंसिंग को लागू करने की कोशिस कर रहे थे जहां एक बोड़ी की तलास के लिए चल रहे तलासी अभियान को देखने के लिए भीड जमा हो गई थी बयान में यह भी का गया कि पांडे सिर्फ सक्स को हलका चुकर सोसल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने को कहना चाते थे मंगर इस दवरान उसका संतुलन बिगड गया और वह नदी में गिर गया मिर्जापुर पुलिस की ओर से बाद में एक ट्वीट किया गया और दावा किया गया कि असच्चो को चतावनी जारी की गई है और इस मामले में प्रारंबिक जाज के आदेश दे दिये गया है दोस्तों खबर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यों